घर पर बना ये toner अगर आपने एक बार यूज़ कर लिया तो market के बने सारे toner आप भूल जाओगे, क्योंकि ये इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और हाँ ये इतनी आसानी से बनने वाला toner है कि आप इसको एक बार बनाओगे तो आप बार बार बनाओगे। और सबसे अच्छी बात है, आप इसको स्टोर भी कर सकते हो। आप जितने दिन आप इसको चला सकते हो, आप उतने दिन इसको स्टोर कर सकते हो। तो इसको बनाना कैसे है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, बट उससे पहले मेरी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो शुरू करते हैं इसको बनाना कैसे है। सबसे पहले हमें एक कुकम्बर ले लेना है एंड उस कुकम्बर को हमें छोटे छोटे पार्ट्स में कट कर लेना है एंड उसको फिर हमें एक मिक्सर के जार में अच्छे से छोटे छोटे पार्ट्स में कट करके डाल देना है, जिससे कि वो अच्छे से ग्राइंड हो जाए, जैसा हमें चाहिए वैसा हमें उसका पेस्ट मिल जाए। एंड उसके बाद हमें ले लेनी है रोज़ पेटल्स। रोज़ पेटल को हम छोटा छोटा पेटल्स को निकाल कर अलग से डालेंगे एंड जो इसका नीचे का पार्ट है इसको हम हटा देंगे। रोज़ पेटल्स के बेनिफिट्स तो आपको पता ही होंगे, नहीं पता है तो मैं आपको बता देती हूँ। ये हमारी स्किन से रेडनेस को रिड्यूस करता है, स्किन के कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट करता है एंड हमारी स्किन को प्रीमेच्योर एजिंग से प्रिवेंट करता है। एंड इसके बाद हमें इसको ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करने के बाद ये हमें मिक्सचर ऐसा रेडी हो जाएगा, जिस मिक्सचर को हमें एक छलनी की हेल्प से जार के अंदर ट्रांसफ़र कर लेना है। तो अभी हम इस लिक्विड को डायरेक्टली छलनी की हेल्प से जार के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे एंड जितना भी इसका लिक्विड है वो सारा निकल जाएगा। जो कुकम्बर होता है वो कुकम्बर जो होता है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसके अंदर। ये स्किन को मॉइस्चर प्रोवाइड करता है एंड स्किन को हाइड्रेट करता है। कुकम्बर toner जो होता है वो पोर्स को क्लीन करता है एंड हमारी हमारी जो स्किन होती है उसके पीएच को भी मेंटेन करता है। एंड ये जो कुकम्बर है ये हमारे स्किन को सनबर्न से हील करने में हेल्प करता है। जो हमारी स्किन सन से डैमेज हो जाती है ना उससे हील करता है। एंड उसके बाद जो हमारी स्किन पे स्वेलिंग होती है या जो पफीनेस होती है उसको कम करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है। इतने सारे बेनिफिट्स होते हैं कुकम्बर के। आप इसको एक बार यूज़ करोगे तो आप मुझे thank you बोलोगे आकर। एंड उसके बाद जब हमने छलनी से इसको छान लिया था तो जो मोटा मोटा पार्ट था वो पूरी तरह से उसका लिक्विड नहीं निकला था, तो उसको मैंने कॉटन क्लोथ की हेल्प से छान लिया, जिससे कि उसका बचा हुआ सारा लिक्विड निकल गया एंड हमें सारा लिक्विड प्राप्त हो गया। एंड उसके बाद जो हमारा पार्ट था वो हमने फेंक दिया सूखा वाला। अब उसमें हमें रोज़ वाटर यूज़ करना है। देखो अगर आपके पास रोज़ पेटल्स नहीं हैं, कहीं से अरेंज भी नहीं हो रही है, वैसे तो नॉर्मली होता है पेड़ हमारे घर पे बट नहीं है, तो आप रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हो। एंड अगर रोज़ वाटर नहीं है तो आप रोज़ की पेटल्स को की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हो। एंड उसके बाद हमने इसमें विटामिन ई का कैप्सूल डाला था, एक ही डाला है मैंने क्योंकि एक ही की ज़रूरत है। एंड उसके बाद हमें इसके अंदर पानी को ऐड कर देना है। पानी आपने देखा होगा मैंने छोटा सा गिलास डाला है, तो आपको छोटा सा गिलास ही पानी का डालना है। एंड उसके बाद हमारा ये toner रेडी हो गया है। एंड ये toner इतना ज़्यादा बेनिफिशियल है कि आप एक बार इसको यूज़ करोगे एंड इसको आप बार बार यूज़ करोगे। तो आप इसको अच्छे से, अभी मैं आपको बताती हूँ कैसे अप्लाई करना है। तो हमें अपनी स्किन को पहले क्लीन कर लेना है। जैसे हम फेस वॉश करते हैं स्किन को, तो फेस वॉश करने के बाद हमें इसको अच्छे से यूज़ करना है पूरी स्किन पर। एंड ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे से ट्रीट करता है। एंड आप एक बार यूज़ करना एंड आप फिर मुझे कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.